Hello friends, welcome to our channel automation community. Last video में हमने two way switch की लेडर प्रोग्रामिंग की थी और उसका लॉजिक समझा था। आज की वीडियो में हम देखेंगे कैसे उसके लिए एक सिमुलेटर HMI में डिज़ाइन करें और उसकी सिमुलेशन भी करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ से डोपसॉफ्ट HMI software को ओपन कर लेंगे। तो हमारा सॉफ्टवेयर जो है वो ओपन हो रहा है, लोड ले रहा है थोड़ा। सबसे पहले यहाँ पे न्यू फाइल पे क्लिक करेंगे क्लिक करेंगे तो ये विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ से हम सिंपल बेसिक वाला मॉडल सिलेक्ट कर लेंगे, स्क्रीन रिजोल्यूशन है सिंपल बेसिक वाली, और यहाँ पे हम अपने प्रोजेक्ट का नेम दे देते हैं। पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फोर कम्युनिकेशन में आपको हम अपना सिमुलेटर जो भी आपने क्रिएट किया है कॉम जी आर में उसको सिलेक्ट कर लेना है। और ये कैसे क्रिएट करते हैं तो उसके लिए आप हमारा फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमें विजुअलाइज करना है कि हमें स्क्रीन पे क्या-क्या दिखाना है। तो हमें एक लेडर दिखानी है तो उसकी इमेज हमें इंसर्ट करनी पड़ेगी। तो वो इमेज जो होती है वो इनबिल्ट नहीं होती, हमें अपनी डाउनलोड करके डालनी पड़ती है। तो अब अपनी इमेज कैसे डाल सकते हैं तो उसके लिए हम ऑप्शंस में जाएंगे, पिक्चर बैंक में जाएंगे। अब यहाँ पे जो है मैंने अपना फोल्डर ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा है जहाँ पे मैं अपनी डाउनलोड फाइल्स को डाउनलोड करता हूँ और HMI में इंसर्ट करता हूँ। अगर आप खुद का फोल्डर सिलेक्ट करना चाहते हो तो इस वाले आइकन पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ से आप अपना फोल्डर को लोकेट करके उसको सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे ओके कर देंगे तो आपका फोल्डर जो है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो मैंने ऑलरेडी करके रखा है तो मैं सिंपली इसको क्लोज कर देता हूँ। तो लेडर डालने के लिए सबसे पहले हम यहाँ से एक रेक्टेंगुलर ले लेते हैं, इसको हम डबल क्लिक करेंगे और हम पिक्चर डालना चाहते हैं तो मैंने पिक्चर में जाऊंगा और ये हमारी पिक्चर लाइब्रेरी है जहाँ पे मैंने अपनी खुद की लाइब्रेरी यहाँ पे डाल रखी है, जैसे कि मैंने आपको पहले दिखाया था। यहाँ से मैं अपनी लेडर की फ़ाइल इंपोर्ट कर लूँगा। तो ये रही मेरी इमेज आ गई है, इसको सिंपली मैं सिलेक्ट करके ओके कर दूँगा। लेकिन मेरी जो फाइल है वो पूरी नहीं दिख रही, ये प्रीव्यू है, पूरी नहीं दिख रही। तो उसके लिए हम यहाँ से स्ट्रेच ऑल करेंगे तो अब मेरी लेडर जो है वो पूरी दिख रही है। तो आप सिंपली इसको ओके कर देंगे तो मेरी लेडर जो है वो आ गई है। अब हम चाहते हैं कि यहाँ पे हमारे दो स्विचेस हो और एक यहाँ पे लैंप हो, तो इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। हमें जो स्विचेस चाहिए वो मेंटेन स्विचेस चाहिए, तो हम यहाँ से बटन में जाएंगे और मेंटेन स्विच पे सिलेक्ट करेंगे। तो सिंपली यहाँ पे हम एक रेक्टेंगुलर बॉक्स ड्रॉ कर लेते हैं। इसको हम थोड़ा इस तरफ एडजस्ट कर लेंगे। अब इस पे डबल क्लिक करेंगे तो सबसे पहले इसकी हम एड्रेसिंग दे देंगे। तो हमारी स्विचेस कहाँ पे कनेक्ट थी, एक्स जीरो और एक्स वन पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक्स जीरो सिलेक्ट कर लेता हूँ और एंटर कर लेता हूँ। तो अब इस स्विच को मैं प्रेस करूँगा तो वो अपना आउटपुट कहाँ पे देगी, PLC के एक्स जीरो पे देगी। अब ये जो है ये ज़ीरो है, मतलब ऑफ कंडीशन है। तो ऑफ कंडीशन में मैं एक इमेज रखना चाहता हूँ, तो मैं सिंपली ये वाली लाइब्रेरी सिलेक्ट करता हूँ और आप कोई भी बटन सिलेक्ट कर सकते हैं। वाली इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ ऑफ कंडीशन के लिए, क्योंकि हमारे होम में भी यही स्विच होती है तो आप इजीली विजुअलाइज कर पाओगे। तो उसी तरह हम ऑन कंडीशन के लिए भी एक इमेज सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर से हम उसी लाइब्रेरी में आएंगे, कंडीशन के लिए भी सेम इमेज हम सिलेक्ट कर लेंगे। तो ऑन कंडीशन में मैं ये वाली इमेज सिलेक्ट करता हूँ। ये जो है वो पूरा नहीं आ रहा, तो यहाँ से सिंपली मैं उसको स्ट्रेच ओवर कर दूंगा। उसी तरह हम इसमें भी देख लेंगे, तो ये कम्प्लीटली शो कर रहा है। तो अब सिंपली हम इसको ओके कर देंगे तो हमारी स्विच जो है वो क्रिएट हो गई है, इसकी एड्रेसिंग भी हमने दे दी है। तो अब यहाँ पे हमें दूसरी स्विच चाहिए, तो हम यहाँ से फिर से ड्रॉ कर सकते हैं, मेंटेन सिलेक्ट करके ड्रॉ भी कर सकते हैं। लेकिन क्या है कि सेम ऐसा रेक्टेंगुलर नहीं बनेगा, तो हम इसको डिलीट कर लेते हैं और सिंपली इसको ही कंट्रोल सी करके कंट्रोल we copy paste कर लेते हैं। तो इससे क्या होगा, हमारी ये दोनों साइज भी सेम रहेगी और मुझे फिर से इमेज भी सिलेक्ट नहीं करनी पड़ेगी। सिंपली मुझे इसका एड्रेस चेंज करना है, तो मैं डबल क्लिक करूँगा, यहाँ से मैं उसकी एड्रेस चेंज कर सकता हूँ एक्स वन और ओके कर दूंगा। और फ्रेंड्स अगर मैं सिंपली इसको क्लिक करूँगा तो यहाँ पे भी बॉक्स ओपन हो जाएगा, यहाँ से भी हम उसकी एड्रेस चेंज कर सकते हैं। तो मैंने दो स्विच एक्स जीरो और एक्स वन यहाँ पे कनेक्ट कर लिए, उसकी पिक्चरिंग भी कर ली है। अब हमें यहाँ पे एक आउटपुट चाहिए, तो आउटपुट के लिए यहाँ पे हम इंडिकेटर पे जाएंगे और फिर से एक रेक्टेंगुलर बॉक्स सिलेक्ट कर लेंगे। अब डबल क्लिक करेंगे तो इसकी एड्रेस दे देंगे। तो PLC में हमने प्रोग्रामिंग में क्या सिलेक्ट किया था, वाई ज़ीरो हमारा आउटपुट था, तो यहाँ पे भी वाई ज़ीरो लिखेंगे। तो ये हमारा वाई ज़ीरो जो है वो यहाँ पे लिंक हो गया है। तो अभी वाई ज़ीरो ऑन होगा तो ये भी यहाँ पे रिप्रेजेंट करेगा, ऑफ होगा तो रिप्रेजेंट करेगा। अब इसके लिए भी हम पिक्चर सिलेक्ट कर लेते हैं। तो सिंपल हम डिलाइट्स में जाएंगे। कंडीशन के लिए मैं ये वाली इमेज सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये इसको भी हम स्ट्रेच ऑल करेंगे और ये ब्लैक कलर अगर आप रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ट्रांसपेरेंट पे येस करें तो ये कलर चला जाएगा। अब अभी भी ये ग्रे है, इसे भी आप निकालना चाहते हैं तो यहाँ से आप वाइट सिलेक्ट करके वो भी आप बैकग्राउंड से आप मैच कर सकते हैं। अब उसी तरीके से हम ऑन कंडीशन के लिए भी एक पिक्चर सिलेक्ट कर लेंगे। तो फिर से हम डी लाइट्स में जाएंगे और कंडीशन के लिए इस इमेज को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। तो फिर से इसको स्ट्रेच ऑल करेंगे, ट्रांसपेरेंट येस करेंगे और इसका फोरग्राउंड कलर जो है वो हम वाइट कर लेंगे। तो हमने सारे कंपोनेंट्स यहाँ पे लगा लिए हैं। अब सिर्फ इसकी नेमिंग करनी है तो हम टेक्स्ट बॉक्स पे जाएंगे और यहाँ से एक रेक्टेंगुलर ड्रॉ कर लेंगे। अब इस पर डबल क्लिक करेंगे, टेक्स्ट पे जाएंगे और यहाँ पे हम उसकी टेक्स्ट लिख सकते हैं। फिर आप यहाँ से बोल्ड कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो, उसकी साइज़, फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। सिंपली अभी हम ओके कर देंगे। अब इसको आप सेंटर में लेना चाहते हो तो यहाँ से सेंटर में ले सकते हो। हम इसकी साइज़ भी इंक्रीज़ कर लेते हैं, तो हम फिर से टेक्स्ट में जाके इसको ट्वेंटी कर लेते हैं। तो अभी हमें फॉर्मेटिंग बार बार एडजस्ट ना करनी पड़े, इसके लिए सिंपली हम कंट्रोल सी और कंट्रोल we करके इसको यहाँ पे ले लेते हैं। आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हो अगर आपकी इमेज कट हो रही है तो। फिर से इसको कंट्रोल सी और कंट्रोल we कर लेते हैं। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि बार बार हमें फॉर्मेटिंग पूरी सेटिंग ना करनी पड़े। अब सिंपली इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे सिर्फ हम अपना टेक्स्ट चेंज कर लेंगे, ये कर देंगे। उसी तरह यहाँ पे भी हम टेक्स्ट जो है वो चेंज कर लेंगे और ओके कर देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने अपनी HMI designing जो है वो कंप्लीट कर ली है, लेडर प्रोग्रामिंग भी कंप्लीट कर ली है। तो अब वक्त है इसको सिमुलेट करने का, टेस्ट करने का कि ये वर्क करता है कि नहीं करता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ से अपने कॉम जी आर को स्टार्ट कर लेना है। अगर आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा तो हम सिंपली विंडोज़ में जाएंगे और यहाँ पे आप सर्च कीजिए कॉम जी आर.
ओपन कर देंगे तो अब वो टास्क बार में आ जाएगा। इसको हम यहाँ से ओपन कर लेंगे। अब मुझे अपना सिमुलेटर सिलेक्ट करना है और ये कैसे बनाते हैं तो उसके लिए आप हमारा फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं। इसको हम सिलेक्ट करके स्टार्ट कर लेंगे। तो अब मेरा सिमुलेटर जो है वो स्टार्ट हो गया है। तो उसी तरह यहाँ पे आप HMI में भी देख सकते हैं कि कम्युनिकेशन सेटिंग्स में आपको यहाँ पे मैंने वही सिलेक्ट किया है जो मैंने अभी स्टार्ट किया है, ठीक है। तो अभी पहले हम ISP soft program open करेंगे। हमें इस प्रोग्राम को कंपाइल करना है और उसे अपने सिमुलेटर में डाउनलोड करना है। तो कम्युनिकेशन सेटिंग्स तो मैंने ऑलरेडी कर ली है, टूल्स में जाके कम्युनिकेशन सेटिंग्स में यहाँ पे भी आपको अपना सिमुलेटर कनेक्ट रखना है, ओके कर देना है। तो सिंपली यहाँ से हम कंपाइल कर लेंगे। तो यहाँ पे कोई एरर वार्निंग नहीं है। अब हम अपने सिमुलेटर में डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ से तो ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे और क्लोज कर देंगे। ट्रांसफ़र कंप्लीट हो गया है। अब हम ऑनलाइन मोड में जाएंगे और सिमुलेशन करते वक्त इस बिट को हमेशा ऑन रखिए, ओके कर देंगे और PLC को हम रन कर देंगे। यस, तो यहाँ पे हमारी सिमुलेटर जो है DVP सिमुलेटर वो रन हो गया है। अब हम अपने फिर से HMI software में जाएंगे और यहाँ से हम ऑफलाइन सिमुलेशन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि हम हार्डवेयर PLC यूज़ नहीं कर रहे, तो हम ऑफलाइन सिमुलेशन पे जाएंगे। तो बैकग्राउंड में हम अपनी लेडर लॉजिक ओपन रखते हैं। जैसे ही मैं इस वाली स्विच को प्रेस करूंगा तो स्विच वन मेरी एक्स जीरो थी, तो यहाँ पे मेरा एक्स जीरो जो है वो ओपन हो जाएगा और उसी तरह हमारा आउटपुट यहाँ पे शो करेगा। तो मैंने इस वाली स्विच को ओपन किया, प्रेस किया, तो यहाँ पे मेरी एक्स जीरो जो है वो क्लोज हो गई और मेरा आउटपुट ऑन हुआ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा बल्ब जो है वो ऑन हुआ है। अब दूसरी स्विच को मैं प्रेस करूँगा तो मेरा आउटपुट ऑफ हो गया है। यहाँ से भी आप देख सकते हैं आउटपुट ऑफ गया है। अब फिर से मैं इस वाली स्विच को प्रेस करूँगा तो मेरा आउटपुट ऑन हो गया है और यहाँ से फिर से वो ऑफ हो गया है। तो ये स्विच लैंप जो है वो दो स्विचेस से कंट्रोल हो रहा है। तो हमारा प्रोजेक्ट जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है।
तो thank you for watching friends. अगर आप ऐसे ही न्यू न्यू एग्जांपल सीखना चाहते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए एग्जाम्पल के साथ।